नमस्कार दोस्तों, Technical Suvidha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये एलपीजी का शेगड़ी है, जिसको आप एलपीजी का चूल्हा भी बोल सकते हैं। इसमें प्रॉब्लम क्या है देखो, ये थोड़ा अंदर से जाम हो चुका है, जिसके कारण इसकी जो गैस है वो ठीक तरह से बाहर नहीं आती है और चूल्हा जो है वो बहुत कम मात्रा में जलता है, यानी कि इसकी जो फ्लेम है बहुत छोटी सी है, जितनी मात्रा में इसकी फ्लेम जलनी चाहिए उतनी नहीं जल रही है। देखिए आप यहाँ से मैंने इस गैस सेगड़ी का जो नॉब है वो फुल पे रखा है, फिर भी बहुत छोटी सी फ्लेम यहाँ दिख रही है। तो आज हम इस सेगड़ी को रिपेयर करने वाले हैं। ये जो गैस जो जाम हो रही है, यानी कि स्टक हो रही है, इसको किस तरह से रिपेयर करना है ये आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको पूरा किस तरह से ओपन करना है वो मैं आपके दिखाता हूँ। ये देखिए, जो इसके burner है ये पहले निकालने हैं ऊपर से, ये थोड़े गर्म हो चुके हैं इसलिए मैं यहाँ पकड़ से उनको निकाल रहा हूँ। इसके बाद ये जो नॉब्स है, इस नॉब को बाहर की ओर खींच देना है तो ये आराम से निकल जाएगा। कुछ नॉब्स में स्क्रू टाइप के भी नॉब होते हैं, लेकिन ये तो पुश फिट वाले थे इसलिए खींच के बाहर निकल गए। और ये नॉब के बाजू में जो दो दो स्क्रू लगे हुए हैं, ये दो दो स्क्रू को निकाल देना है ताकि ये जो वॉल है वो आसानी से निकल सकता है। ठीक है, तो पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो दो स्क्रू है ये निकाल लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये काम आप अपने घर में खुद भी कर सकते हो, इसके लिए कोई टेक्नीशियन की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। गैस सेगड़ी का ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करना बहुत ही आसान है, आप खुद ही इसको घर में रिपेयर कर सकते हैं। एक बार आप ये पूरा वीडियो अगर देख लेते हो तो आपको किसी की मदद की ज़रूरत नहीं, आप खुद ये काम आसानी से घर में भी कर सकते हो और कुछ पैसे जो है बचा सकते हो। ठीक है, ये पीछे जो नट लगे हुए हैं ये दो निकालने हैं ताकि इसका जो burner का बेस है इसको हम आसानी से अलग कर सकते हैं। ठीक है, मैंने ये दोनों नट्स निकाल दिए हैं। अब देखिए, इसको खाली यहाँ से उठा के बाजू में रख देना है। इस तरह से दोनों जो चूल्हे हैं इनको अलग कर देना है। और उसके बाद ये जो गैस का जो मेन पाइप है, ये देखिए, ये जो पाइप है ये आराम से इस तरह से निकल आएगा। तो इसको इस तरह से खींच लेना है और इसके जो दो गैस के वॉल्व हैं इनकी साफ़ सफाई करनी है, क्योंकि इसी में कचरा अटकने से या कुछ गंदगी जमा होने के कारण गैस की सप्लाई ठीक तरह से नहीं हो पाती है और फ्लेम जो है वो बहुत छोटी जलने लगती है। तो इसलिए इसको मैं अभी खोल रहा हूँ। ये जो स्क्रू है ये स्क्रू को खोल के निकाल देना है।
और उसके बाद इसका जो ये मेन नॉब है वो नॉब को बाहर रख देना है। उसके बाद अंदर एक स्प्रिंग है, वो स्प्रिंग निकाल देनी है। ये देखिए, ये जो स्प्रिंग है इसको निकालने के बाद अंदर जो मेन पार्ट है इसका, जिससे गैस ऑन ऑफ होती है, उस पार्ट को निकाल देना है। कभी-कभी गंदगी के कारण थोड़ा जाम होता है। ये देखिए, ये जो मेन वॉल है, इसका वॉल का जो मेन पार्ट है यही है और इसी की साफ़ सफाई हमें करनी है। ये देखिए, ये साफ़ सफाई के लिए मैंने क्लीनिंग सॉल्यूशन का इस्तेमाल किया है। आप ऐसे भी घर में जो भी कुछ मिलता है उसे भी साफ़ सफाई कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि वो क्लीनिंग सॉल्यूशन ही हो। देखिए, हमको खाली क्या करना है, अंदर से जो भी गंदगी है वो उसको निकाल देना है। अंदर से पूरा ये ऑयली ऑयली गंद अंदर जमा होता है। ये देखिए, पूरा ठीक तरह से कपड़े से साफ़ करना है। किस तरह से साफ़ करना है वो हर एक का अपना अपना अलग तरीका हो सकता है। जो आपको घर में चीज़ें उपलब्ध हो उसे साफ़ कर देना है बस, ठीक है, पूरी तरह से साफ़ कर देना है। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे पहली बार हो और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखना और जो घंटी का बटन है उसको भी दबा के रखना, ताकि जब भी मैं ऐसे यूज़फुल वीडियोस यूट्यूब पे अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच जाएगा। इस तरह से इस पार्ट को अंदर से बाहर से दोनों साइड से पूरी तरह से साफ़ कर लेना है, कोई भी गंद अंदर छोड़ना नहीं है। और यहाँ देखिए, इस पर टोटल दो होल छेद रहते हैं, इसमें एक बड़ा छेद रहता है और एक छोटा छेद रहता है। जो बड़ी फ्लेम के लिए बड़ा होल होता है और जो छोटी मिनिमम करते हैं हम, छोटी फ्लेम करते हैं तो उसके लिए उसको छोटा होल रहता है। इसलिए इसको दो छेद है, इनको किस तरह से साफ़ करना है, आपको क्या करना है, जो इलेक्ट्रिक की वायर होती है उस वायर में जो बहुत सारे तारे रहती हैं अंदर, उसमें से एक पतली सी तार लेनी है और उस तार से ये जो दो होल्स है इसके ऊपर, एक छोटा और बड़ा, तो उनको ठीक तरह से इस तार से साफ़ कर लेना है, ताकि अगर ये जो होल जो है ये पूरी तरह से ओपन रहनी चाहिए, क्योंकि ये जो फ्लेम छोटी बड़ी होती है इन होल्स के माध्यम से ही गैस सप्लाई हो जाती है। अगर ये होल में कुछ गंदगी अटक गई तो गैस सप्लाई होने में अटका होता है और जो फ्लेम है ये बहुत धीमी गति से जलने लगती है। इसलिए ये दोनों होल्स ठीक तरह से साफ़ करने हैं। जब ये दो होल्स साफ़ हो जाते हैं तो आपकी जो गैस सप्लाई है वो ठीक तरह से हो जाएगी। उसके बाद इसका जो ये नॉब है इसको भी एक बार साफ़ कर लेना है। उसके बाद अंदर का जो स्प्रिंग है उन उसको भी साफ़ कर लेना है। तो इस तरह से जो छोटे-छोटे पार्ट्स हैं इनकी साफ़ सफाई ठीक तरह से करनी है, तभी ये जो चूल्हा है ये ठीक तरह से काम करने लगेगा। दोस्तों, अगर इस वीडियो के माध्यम से अगर कुछ अच्छी जानकारी आपको मिल रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।
क्योंकि इससे मेरा हौसला बढ़ जाता है और आपके लिए मैं आगे भी ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बना सकता हूँ। ठीक है दोस्तों, इस तरह से ये पूरे वॉल को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, कुछ भी कमी नहीं छोड़नी इसमें साफ़ सफाई में। और देखिए इसके पीछे का जो एक होल है जहाँ से गैस सप्लाई होती है, इस होल को भी ये इलेक्ट्रिक तार के माध्यम से साफ़ कर देना है। ये होल में भी कभी-कभी कचरा अटकने से गैस को अटकाव हो जाता है, तो तार अंदर डाल के ठीक तरह से इस होल को भी साफ़ कर देना है। ठीक है, इस तरह से इस वॉल की पूरी साफ़ सफाई हो गई है। वापस जिस तरह से हमने इसके पार्ट्स निकाले थे उस तरह से वापस यहाँ फिट कर देना है। और इसका जो मे नॉब का होल है वो होल अंदर दबा के उसमें जो स्क्रू था वो स्क्रू वापस लगवाना है। ये सेम प्रोसेस दूसरे वाले वॉल के लिए भी करनी है। दूसरे वॉल के भी जो जितने भी अंदर के छोटे-छोटे पार्ट्स थे उनकी साफ़ सफाई मैंने पहले से ही करके रखी है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा न हो। ठीक है, इस तरह से ये जो नॉब इसकी जो मोमेंट है वो भी पहले से स्मूथ हो गई है। और जब हम इस चूल्हे को चालू करेंगे तो आपको फ़र्क जो है ये महसूस होगा कि पहले कैसे चूल्हा जलता था और बाद में कैसे जलता है। ठीक है, इसके भी सेकंड जो इसका वॉल है इसके भी पूरे पार्ट्स हमने साफ़ सफाई करके पहले से ही रखे हैं। अभी खाली इसको मैं जोड़ देता हूँ। दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि एक बार ये वीडियो अगर आप पूरी तरह से देख लेते हो तो आपको आगे कभी भी इस तरह की समस्या आपके घर में आए तो बिना किसी टेक्नीशियन को बुला के आपको एक काम खुद करना आ जाएगा। इस तरह से दोनों वॉल की सर्विसिंग हो गई है। बस ये जो गैस की मेन पाइप है इसको कनेक्ट करने के लिए जो दो दो स्क्रू हमने निकाले थे उनको वापस लगवाना है और उसके बाद इसके ऊपर नॉब लगवाने हैं। इस तरह से गैस सेगड़ी का सर्विसिंग करने में बहुत आसान है, इसमें कठिनाई कुछ भी नहीं है। सिर्फ आपको ठीक तरह से साफ़ सफाई करनी है, साफ़ सफाई में कोई भी कमी नहीं रखनी है। मैंने पूरे चारों स्क्रू लगवा दिए हैं। अभी ये जो नॉब है ऊपर के इनको फिट करके लगवाना है, पुश फिट नॉब है ये। ठीक है, इस तरह से ये नॉब लग चुके हैं। अब क्या करना है, पलटी करना है शेगड़ी को और ये जो burner के बेस है इनको वापस नट बोल्ट की मदद से फिट कर देना है। इसमें बस इतना ही करना है और ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है इसमें। ठीक है, तो ये दोनों चूल्हे लगवाने के बाद एक बार हम इसको गैस टंकी के साथ कनेक्ट करके इसकी ट्रायल लेंगे, तभी आपको पता चलेगा कि आपका जो काम है ये पूरी तरह से हो गया है कि नहीं है। तो मुझे उम्मीद है कि ये काम बहुत परफेक्ट हो गया है, लेकिन एक बार मैं आपको इसको चालू करके भी दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैंने गैस टंकी को इसको लगा दिया है। अभी जब हम इसको ऑन करेंगे तो देखिए इसका फ्लेम किस तरह से जलता है। पहले किस तरह से जल रहा था और अभी देखें कितनी बढ़िया तरीके से ये चूल्हा जो है ये जल रहा है। एक बार इसका फ्लेम भी मैं मिनिमम करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, पहले जो मिनिमम करने के बाद चूल्हा बंद होता था, अभी ये पूरी तरह से बंद नहीं हो रहा है, ठीक है। वापस मैं इसको मैक्सिमम कर देता हूँ। ये देखिए, इस तरह से इसका जो प्रॉब्लम था इस शेगड़ी का, ये पूरी तरह से सॉल्व हो गया है और ये काम बहुत ही आसान है दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से कुछ अच्छी जानकारी ज़रूर मिली होगी और आगे कभी आपके घर में इस तरह की समस्या आती है तो आप खुद इसे रिपेयर कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।